देखिए मेरे को पास कोई अधिकारिक सूचना नहीं है इस बारे में कि ऐसा वो करने जा रहे हैं लेकिन जैसा आप लोग बता रहे हैं ऐसी उड़ती उड़ती हवा सुनी है ऐसा क्यों किया जा रहा है ऐसा कहा जा रहा है इसलिए किया जा रहा है क्योंकि इंडिया नाम का कई सारी पार्टियों का एक एलाइंस बनाएं जिसका नाम इंडिया है तो अगर किसी पार्टियों का एलाइंस इंडिया बन जाता है तो वो देश का नाम बदल देंगे देश तो 140 करोड़ लोगों का है किसी एक पार्टी का देश थोड़ी है कल मान लीजिए इस इंडिया एलाइंस ने अपना नाम बदल के भारत रख लिया तो फिर भारत भी बदल देंगे फिर क्या भारत का नाम बीजे पी रखेंगे या भारत का नाम फिर क्या रखेंगे मालो इंडिया एलाइंस ने कल एक मीटिंग करके अपना नाम इंडिया से बदल के भारत रख लिया तो क्या यह फिर भारत का नाम भारत बदल देंगे यह क्या मजाक है देश है भई देश इतने हजारों साल पुराना भारत देश है इतन बहुत चार वोट इनके कम हो जाएंगे इंडिया एलाइंस बनने से तो वोट कम हो जाएंगे इसलिए भारत का नाम बदल दो यह तो देश के साथ गद्दारी है ऐसा लगता है कि देखें इंडिया एलाइंस के लिए जो इनका रिस्पॉंस है उससे लगता है कि बहुत जाद बोखने हुए हूए, बहुत ज़ादा बोखना हूए हूए, जिस दिन इंडिया यारा सएधा उस दिन उन्होंने एक शगूफा छोड़ दिया, वँन नेशन, वानिलिक्षण करेंगे, डाइ dud करने के लिए टेंशन, वन नेशन, वानिलेक्षण कैसे कर सकते है, वन नेशन वन इलेक्शन से जंता को क्या फायदा है मतलब मैं अगर आपको कौम वन नेशन वन इलेक्शन करेंगे कोई फायदा होगा आपके परिवार को कोई फायदा होगा बच्चों को कोई फायदा होगा कोई महंगाई कम हो जाएगी बिरोजगारी कम हो जाएगी वन नेशन वन इलेक्शन का बस एकी फायदा है अभी ये इन कुछ हर 6-6 महीने में जनता के बीच में जाके जनता के कुछ काम करने पड़ते हैं फिर ये 5 साल में एक बार शकल दिखाएंगे 5 साल पूरी दुनिया घुमेंगे फिर 5 साल में एक ब पर कम कर दिये सेलेंडर के तो ये बैसी के लिए काम नहीं करना चाहते हैं 5 साल काम नहीं करना चाहते हैं 5 साल मटर गष्टी करेंगे और फिर 5 साल में एक बार आके और फिर कहेंगे कि अब